हलो योट्यूब, मॉर्णिंग एपिसोर हाजिर है एक नए वीडियो के साथ गाईज अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर दबा ले ताकि जब मैं न्यू वीडियो अप्लोड करूँ तो आपको नौटिफिकेशन मिल जाए इस वीडियो में हम लोग वाट्सअप में आये न्यू अपडेट के बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि किस तरह से इस नए फीचर को यूज करेंगे तो शू करते हैं वाट्सअप में अब एक नया अपडेट आया है अपडेट ये है कि अब आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि कौन आपको किसी भी ग्रूप में एड कर सकता है या फिर नहीं उसके लिए आपको तीन ओप्शन दिये गया है Everyone, My Contact और Nobody Everyone में कोई भी आपको अपने ग्रूप में एड कर सकता है My Contact में सिर्फ वही लोग आपको किसी भी ग्रूप में एड कर पाएंगे जो आपकी Contact लिस्ट में हो और Nobody में जब कोई भी आपको ग्रूप में एड करने की कोशिश करेगा तो उसे एक Invite करने का Pop-Up मिलेगा इस तरह से कि वो आपको ग्रूप में एड नहीं कर सकता है और उसे ग्रूप में एड करने के लिए आपको Invite Message भेजना परेगा अगर वो ग्रूप में Invite होने के लिए आपको Invitation Message सेंड करेगा तो आपको Personal Chat Box में जिस तरह से मेसेज आता है वैसे ग्रूप का Invitation आएगा इस तरह से उसके बाद आपके पास तीन दिन होंगे इस ग्रूप में एड होने के लिए नहीं तो ये Invitation expire हो जाएगा तो ये थी update के बाद अब आएए देखते हैं कि ये setting हम लोग कहां से करेंगे तो उसके लिए obviously सबसे पहले WhatsApp में आएंगे यहां आने के बाद टॉप में 3 डॉट पे क्लिक करके setting में आएंगे setting में आने के बाद account में आएंगे यहां पे privacy में आएंगे अब group में change कर लिचे उसके बाद done उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा guys please like comment share and subscribe करना मत भूले आपकी एक like मुझे बहुत motivation देगी वीडियो बनाने के लिए तो please like जरूर कीजे और comment में बताएए कि यह वीडियो आपको कैसा लगा चल ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ